हेलो नमस्कार, मैं हूं रुपेश कुमार मिश्र और मैं आप सभी का Brainstorm Ed के प्यारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। देखिए, इस टॉपिक आज की वीडियो में मैं जो बात करने वाला हूं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा जो इंटरमीडिएट और कक्षा दसवीं का आप लोग का जो परीक्षा आयोजित करवाया जाएगा, अभी कक्षा दसवीं वाले का स्टार्ट नहीं हुआ है, कल से आप लोग का इंटरमीडिएट का परीक्षा स्टार्ट हो जाएगा। तो उसमें आप लोगों को क्या होता है, जो OMR sheet जिसमें roll number, registration number, roll code, subjects, ये सब वगैरह हमें फिल करना पड़ता है। और अगर इसमें आप कहीं भी मिस्टेक करोगे तो आपका रिजल्ट पेंडिंग हो जाएगा। तो आज के वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि OMR sheet आपको कैसे भरना है और एमसीक्यू, मान लो जो ऑब्जेक्टिव आपका क्वेश्चन आता है, सपोज जिसको क्वेश्चन का आंसर पता है तो बहुत ही ईजिली वो रंग लेते हैं ओएमआर को और सॉल्व कर देते हैं उसे। लेकिन जिनको आंसर नहीं पता होगा या फिर जिनको दो ऑप्शन का मतलब दो मतलब जैसे ऑप्शन में चार ऑप्शन मिलता है क्वेश्चन में, चार ऑप्शन में से दो का दो के बारे में उन्होंने पढ़ा है, बाकी दो के बारे में वो नहीं जानते हैं, तो एलिमिनेशन प्रोसेस कैसे आप, आप लोग अपनाओगे और जो कुछ नहीं जानते उनके लिए क्या एमसीक्यू का विकल्प है वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन सबसे मेन मुद्दा इस वीडियो का है कि OMR sheet को कैसे फिल करना है, इसको केयरफुली जानना है, नहीं तो ये जिनको पता नहीं रहता है, बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो मिस्टेक करते हैं और इस वजह से उनका रिजल्ट पेंडिंग हो जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थे जो मैंने आपको पहले बता दी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले। मैं वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले चैनल पे जो लोग नए हैं सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकन है प्रेस कर लीजिए। आप लोगों को अपने कंपेनियन के साथ भी इसे शेयर करना है, अपने कलीग्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो लोग भी इसे देखकर कम से कम OMR sheet कैसे भरना है इसके बारे में जान सके। इंटरमीडिएट परीक्षा का आंसर की मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा, जैसे जैसे आप परीक्षा दोगे सभी आंसर की ऑब्जेक्टिव का आपको इसी चैनल पर देखने के लिए मिलेगा। Now let me start without wasting the time. देखो भाई, आप जब प्रश्न पत्र, कहने का मतलब प्रश्न पत्र मिलेगा, उसके बाद आपको उत्तर पुस्तिका मिलेगा जिसमें आपको आंसरिंग करना है। तो ऑब्जेक्टिव के लिए आपको अलग से OMR sheet मिलता है, तो वो कैसे करना है, लेकिन इससे पहले देखो आपको ये कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। यहाँ पे दसवीं लिखा गया लेकिन सेम होता है बारहवीं का भी। तो सबसे पहले आप यहाँ पे सब्जेक्ट का नाम लिखोगे, आपकी कॉपी के बाएं साइड में होगा, ठीक है, इस साइड से यहाँ पर एक लाइन खींचा हुआ होगा, कैंची का निशान होगा और बाएं साइड में आपको पहले सब्जेक्ट मेंशन करना है। मान लो आपका कल फिजिक्स का एग्जाम है, मान लेते हैं ऐसा, सॉरी फिजिक्स में बोल रहा हूँ, मैथमेटिक्स का एग्जाम है, तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, you will write it here mathematics. अगर हम परीक्षा का एग्जाम, वो ये आपका क्या है, वार्षिक है या फिर कंपार्टमेंटल है। कंपार्टमेंटल मतलब ये होता है कि जो बच्चे एक बार फेल हो गए रहते हैं, लेकिन आपको वार्षिक में यहाँ पर क्या कर देना है, आपको टिक कर देना है। यहाँ पे देखिए बता रहा है टिक करने के लिए। अब आपका कौन से सेटिंग में एग्जाम है, किस पाली में, अगर आप प्रथम में एग्जाम दे रहे हो तो फर्स्ट में टिक करोगे, अगर आप द्वितीय में दे रहे हो तो आप सेकंड में टिक कर दोगे, ठीक है। अब विषय कोड क्या है, आपका एडमिट कार्ड जिसको आप लोग प्रवेश पत्र बोलते हो उस पर आपका सब्जेक्ट कोड लिखा हुआ होगा, ध्यान से पढ़ना। उस सब्जेक्ट कोड को यहाँ पर इस तीन बॉक्स में फिल करना है। This is the sample of Bihar Vidyalaya Pariksha Samiti, उसका ये एक स्पेसिमेन है, कॉपी सेम टू सेम रहता है। अब परीक्षा का तिथि, तो मान लो आपका कल एक तारीख है तो एक लिखोगे, दो और दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस नहीं सिर्फ टू थ्री, क्योंकि उतना बड़ा उसका बॉक्स नहीं दिया। उत्तर देने का माध्यम, आप किस माध्यम में परीक्षा का आंसरिंग कर रहे हो क्वेश्चन का। अगर आप इंग्लिश में कर रहे हो तो आप E N G L I S H English कर दोगे, अगर आप हिंदी में कर रहे हो तो एच I N D I लिख दोगे। लेकिन हाँ एक बात ध्यान रखना, OMR sheet में फिल करते समय कैपिटल लेटर में ही इसको फिल करना, कैपिटल लेटर, सारा लेटर ब्लॉक होना चाहिए। क्या लेखन लिपिक उपलब्ध करवाया गया, वेदर राइट राइटर प्रोवाइडेड, अगर आपको प्रोवाइड करवाया गया तो हाँ, और नहीं तो फिर नहीं पे आप टिक कर दोगे। ये तो हमारा सबसे पहले हो गया। उसके बाद आपको देखो कुछ और चीजें हैं जो आपको ध्यान रखना है। देखो सेम टू सेम इसी तरह का रहेगा, आपको रोल नंबर भरना है। तो रोल नंबर के लिए ये बॉक्स बना है, जो आपका रोल नंबर होगा, बॉक्स थोड़ा बड़ा भी हो सकता है अगर आपका रोल नंबर बड़ा हो तो। और इस बॉक्स के सामने जैसे ये आपका रोल नंबर एट है, एग्जाम्पल के लिए हम लोग समझ रहे हैं, तो एट के सामने जाके हमने इसको रंग दिया। अगर आपका रोल नंबर सेवन है तो सेवन इस बॉक्स में, इस वाले कहने का मतलब कॉलम में। फिर देखो ये जीरो है तो यहाँ पे जीरो को रंगा गया, फिर जीरो, फिर जीरो, फिर सेवन, फाइव, यहाँ पर आप लिखे हो फाइव और फिर सेवन। ये तो रोल नंबर आप लिख के इसको रंग दोगे। और हाँ इसमें मिस्टेक मत करना, आपको पाँच मिनट एक्स्ट्रा टाइम देना पड़े वो ठीक है, लेकिन इसके मिस्टेक से वजह से लाख, इस यहाँ पर मिस्टेक करने की वजह से लाखों बच्चों का रिजल्ट पेंडिंग में हो जाता है। चाहे आप कॉपी में कितना ही अच्छा लिखे हो, जब आपका रिजल्टिंग पेंडिंग में चला जाएगा तो कहाँ गया फर्स्ट डिवीजन, कहाँ गया सेकंड डिवीजन, कहाँ टॉप करोगे आप। मेन टेस्ट बुकलेट नंबर अगर ये है तो ये आप लिखोगे, नहीं तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर के लिए लिखा हुआ रहेगा। तो वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर रहता है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर सेम इसी तरह से बॉक्स बना हुआ रहेगा, उसको आप देख के आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपके कॉपी मतलब एडमिट कार्ड पे दिया हुआ होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल कोड, ठीक है। उसके बाद है आपका यहाँ पे क्या सब रहेगा, देखो रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया, आपका रोल कोड हो गया। Let me write it here ताकि आप लोग समझ सको क्लियरली क्या सब रहता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं रहता है। रोल कोड, रजिस्ट्रेशन नंबर, उसके बाद आपका हो गया विषय कोड, सब्जेक्ट का कोड क्या है। आप बोलोगे अब सब्जेक्ट का कोड कैसे पता चलेगा, तो ये भी आपका रहेगा उसी एडमिट कार्ड पर। उसके बाद किस वर्ष आप परीक्षा दे रहे हो, ईयर, तो ईयर आप 2023, तो 2023 देखिए अगर रंगने वाला ऑप्शन होगा तो दो के सामने ब्लॉक, जीरो के सामने, टू के सामने और थ्री के सामने इसको रंग दोगे। सब्जेक्ट कोड सही से लिखना ये सब। रोल नंबर हो गया, रोल नंबर और रोल कोड हो गया। अब उसके बाद आपको परीक्षार्थी का पूरा नाम, अब जैसे ही नीचे जाओगे यहाँ पर वो चीज़ नहीं लिखा हुआ है, आ, हाँ यहाँ पे नहीं है, ये दूसरा मतलब एक मॉडल की तरह है ये OMR sheet. परीक्षार्थी का पूरा नाम, आप अपना पूरा नाम लिखोगे, आपके सब्जेक्ट का पूरा नाम, सुनते जाओ। रोल नंबर वर्ड्स में लिखोगे, आपका कितना रोल नंबर है क्या है, वर्ड्स में लिखना है उसको, इंग्लिश में है तो इंग्लिश में। और अपना सिग्नेचर, वो भी फुल सिग्नेचर, जैसे आपका नाम अगर मान लो राकेश है तो राकेश कुमार पूरा सिग्नेचर वहां पे कर देना है। चलिए ठीक है, यहाँ तक तो समझ आ गया। उसके बाद सबसे नीचे देखो वीक्षक का हस्ताक्षर होता है, ये ऐसे रहेगा सिग्नेचर ऑफ इन्विजिलेटर। तो यहाँ पर आपको साइन नहीं करता, इसका मतलब वीक्षक जो आपके एग्जाम हॉल में जो निरीक्षित निरीक्षण करते रहते हैं कि कुछ गलत वहां पे ना हो, तो वो ही यहाँ पे साइन करते हैं, ठीक है। और ये बाएं वाले साइड में लिखा हुआ रहेगा, जो कहने का मतलब स्टूडेंट को साइन करना है ना, तो आप अपना हस्ताक्षर कर दो, परीक्षार्थी का हस्ताक्षर वहां पे आप अपना हस्ताक्षर कर दोगे। और केंद्राधीक्षक का मोहर, तो जिस सेंटर पे आपका एग्जाम होता है ना, जब कॉपी वैल्यूएशन के लिए दूसरे जगह जाएगा तब उनका मोहर लगेगा, ठीक है जी। उसके बाद अब क्रम स्टार्ट होता है आप लोग का सिंपल। हाँ, अगर मान लो इस आपका नाम ब्लॉक लेटर भरना पड़े तो कुछ इस तरह से आपको OMR sheet मिलेगा, आप ऐसे भर सकते हो। क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का बात आता है, देखो जैसे आपको ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना है, सौ क्वेश्चन है सपोज कर लीजिए, आपको बनाना है पचास, समझना मेरी बातों को, तो वही क्वेश्चन को रंगो, ये नहीं कि सौ का सौ रंग देना है, अगर मतलब निगेटिव मार्किंग तो होता नहीं है। तो 50 क्वेश्चन मान लो आपको पहले का आंसर पता है तो पहले का बी सही से रंगो, गोला प्रॉपर इस तरह से होना चाहिए, इसको ना टिक करना है, ना ऐसे कट मारना है, ना आधा अधूरा होना चाहिए, आपको ऐसे रंगना है जिससे कि ये बॉक्स पूरा, देखो मैं दिखा रहा हूँ ना एग्जाम्पल के थ्रू, देखो ये ऐसे ए हो गया, जैसे हमारा आंसर बी है तो इसको बी को हम इस तरह से रंगेंगे, फिर मान लो डी है तो डी को इस तरह से आराम आराम से, और वहाँ पे कौन सा पेन यूज करना है वो लिखा हुआ रहेगा, जेल पेन नहीं यूज करना है, ball black ball point pen वो यूज आप कर सकते हो। आपको 50 क्वेश्चन का आंसर मान लो 100 तक आते आते मान लो 51 तक ही 52 तक आपने 50 का आंसर दे दो, ठीक है, बाकी टैकल करने का आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, इसी को आप लोग सही से रंगोगे, ठीक है। यहाँ पे रोल नंबर हो गया आपका, कौन सा सेट हो गया, कौन सा सब्जेक्ट हो गया, उसका कोड होगा। उसके बाद बात आता है एमसीक्यू एलिमिनेशन का, मैं बात करता हूँ। चलिए ये तो हम लोग समझ लिए, मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसको बता दिया। एमसीक्यू एलिमिनेशन में क्या करोगे कि देखो जिनको सारा आंसर पता है बहुत अच्छी बात, वो तो मान लो अगर इकतालीस का ए ऑप्शन है तो वो रंग लेंगे, बयालीस का बी है तो वो रंग लेंगे, इसको सही से आंसरिंग कर देंगे और उनको एमसीक्यू में अच्छा मार्क्स आ भी जाएगा, चलो ताली दे ताली। लेकिन मान लो कुछ ऐसे छात्र होते हैं जैसे मान लो चार ऑप्शन आपको मिलता है, सुनना मेरी बातों को गौर से गौर से, ये निंजा ट्रिक है। अब ये चार ऑप्शन मिला, इस चार ऑप्शन में आपको उस दो ऑप्शन के बारे में आपने सुना है लेकिन दो ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन लग रहा है, तो वहां पे आपको अप्लाई करना है एलिमिनेशन प्रोसेस, एलिमिनेट करना पड़ेगा। और this elimination process is right now helping many of the students in their examination, और you have to take some risk, आपको रिस्क लेना पड़ेगा। एलिमिनेट करके आप देखोगे कि क्लोज कौन सा लग रहा है उस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए, थिंक करोगे, कोई जल्दबाजी नहीं करना है कि नहीं तुरंत तुरंत हम लोग भर लेते हैं और बाद में आपको रियलाइज हो जब आप ऑब्जेक्टिव का आंसर की बाहर आके मिलाओ तो हमारा तो मिस्टेक हो गया, तो पछताने से क्या फायदा जब चिड़िया चुग गई खुद। तो उसी समय आपको डेलिबरेट करना है कि इसका आंसर क्या हो सकता है जिस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता है। मान लीजिए आपको बी और सी में कंफ्यूजन लग रहा है या बी और डी में, और बाकी ए और सी के बारे में आपने नहीं सुना, let this is a simple examination example, तो आप उस केस में बी ऑप्शन को ज्यादा टिक करना, क्योंकि ऐसा देखा गया कि बी एंड सी जो है ज्यादातर केस में सही होता है, उसमें भी अगर क्लोजली आप देखो तो बी को करना है। अब ये नहीं मैंने बी बता दिया तो क्वेश्चन पढ़ा नहीं, डायरेक्टली जाके अब बी को पेंट करना स्टार्ट कर रहे हो, नहीं, जब आपको नहीं पता है तो ये प्रोसेस अपनाना है। किनके लिए? जिनको दो ऑप्शन पता है बाकी दो के बारे में उनको थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है, और जिनको कुछ नहीं पता है क्वेश्चन एक बार आप पढ़ो और ज्यादातर में या तो बी या फिर सी, ये आप टिक करके आओ, देखना आपका लगभग लगभग कह सकते हैं कि टेन में आपका तीन क्वेश्चन तो जरूर सही हो जाएगा।
थ्री क्वेश्चन, दस में से तीन क्वेश्चन ऐसा हम कह सकते हैं। अगर पचास है लगभग ट्वेंटी क्वेश्चन के आसपास अप्रॉक्स इतना हम कह सकते हैं। अब कुछ नहीं पढ़े आप साल भर तो इतना तो करना पड़ेगा, थोड़ा रिस्क लेना पड़ेगा। और हाँ, हर एक क्वेश्चन फिफ्टी, अगर हंड्रेड है तो फिफ्टी क्वेश्चन आपको फिफ्टी का फिफ्टी बनाना है, जिसमें पचास बनाने को बोला जा रहा है। अगर सत्तर है तो आपको पैंतीस का पैंतीस सॉल्व करना है। यहाँ पे कोई निगेटिव मार्किंग का प्रावधान नहीं है, ये नहीं कि आप छोड़ दिए। आप जब सॉल्व कर लोगे तो एक बार आप मिला लोगे कि सारा आपका ओ एम आर कंप्लीट हुआ है नहीं, अपना roll number, roll code, answer I D R number या सब्जेक्ट कोड, उस ईयर, रजिस्ट्रेशन नंबर हो, आपने साइन किया, वीक्षक जो वहाँ पे इन्विजिलेटर होते हैं उनके द्वारा साइन किया गया है नहीं। उसके बाद आपको मैं अभी मैंने जो बताया बाएं साइड में, हाँ ये वाला आप थोड़ा स्टेप अच्छे से इसको फॉलो करोगे। और जिस साइड आपका एग्जामिनर का जो मान लो मार्किंग वाला साइड होता है ना, जहाँ पे वो मार्किंग करते हैं आपकी कॉपी पर, उसको आपको छेड़खानी नहीं करना है, उसको आप छोड़ देना। आप देखना है स्टूडेंट्स स्टूडेंट पर्सनल डिटेल जो होगा बस उसी को आपको पेंट करना है और उसमें जो इन्फॉर्मेशन पूछा गया है उसको भरना है। तो यही था आप लोग का बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का एक मॉडल OMR sheet का। इसको आप लोग फॉलो करो और मैं उम्मीद करता हूं कि अब आपसे कोई मिस्टेक ना हो, क्योंकि लाखों ऐसे छात्र हैं जो इसके विक्टिम हो जाते हैं मिस्टेक करके और बाद में परेशान होते हैं कि चलो हमारा मिस्टेक हो गया इस तरह से, तो परेशान नहीं होना है। आशा कर रहा हूं मैं आपको ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आप अपने इस वीडियो को अधिक से अधिक दूसरे छात्र के साथ भी शेयर करेंगे और चैनल पे जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकन है प्रेस करके रखिए। तो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का end. Thank you for listening and as always God bless you all.